2022 की जो हमारी विधानसभा की इलेक्शन हुई थी, उसमें इन्होंने लोगों को काफ़ी बड़े बड़े वादे किए थे जो पूरे नहीं हुए। तो पंजाब में जो हालात थे वो ये थे कि उन्होंने 1000 रुपया महिलाओं को देने की बात करी, इन्होंने 2500 रुपया विडो बुढ़ापा पेंशन की बात की, रेता के रेट कम करने की बात की, करप्शन फ्री स्टेट बनाने की बात की, लॉ एंड ऑर्डर की बात की, एमएसपी की बात की। ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। जो आम आदमी है, जो 1000 रुपये के लिए महिलाओं ने इनको बहुत ज़बरदस्त वोटिंग की थी, वो खुद को ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं।
आपके मित्र थे बिट्टू जी, आपके साथ में रहते थे, एक एक भाजपा में चले गए। कोई बात हुई थी आपसे जाने से पहले कि मैं जा रहा हूँ या नहीं?
तकरीबन। और मैंने उनको इस बात की मुबारकबाद दी कि बीजेपी और अकाली दल का अलायंस पंजाब में नहीं हो रहा, तो this is good for us, मतलब कांग्रेस के लिए अच्छी चीज़ है और हम बड़ा कंफर्टेबली ये इलेक्शन जीत जाएंगे अब। तो उन्होंने मुझे thanks बोला और उसके बाद हमारी कोई बात नहीं।
नमस्कार, इस समय हम हैं पंजाब की आर्थिक राजधानी लुधियाना में और कांग्रेस के अध्यक्ष हैं लुधियाना के संजय तलवार जी, एक्स एमएलए भी रहे हैं। उनसे हम बात करते हैं, लोकसभा के चुनाव है। नमस्कार सर, कैसे हैं आप?
नमस्कार, बहुत बढ़िया जी।
संजय जी, कुछ सवाल थे कि आम आदमी पार्टी के ऊपर भी काले बादल छाए हुए हैं, इंडिया का वो गठबंधन है, लेकिन पंजाब में वो गठबंधन क्यों नहीं है?
पंजाब में क्योंकि आम आदमी पार्टी ने जो विधानसभा चुनाव हुए थे 2022 की जो हमारी विधानसभा की इलेक्शन हुई थी, उसमें इन्होंने लोगों को काफ़ी बड़े बड़े वादे किए थे जो पूरे नहीं हुए। तो लोगों के मन में इनके प्रति बड़ा रोष है, बड़ा गुस्सा है। तो हम लोग नहीं चाहते थे कि पंजाब के कांग्रेस के लोग नहीं चाहते थे कि जो उनकी नेगेटिविटी है वो हमारे ऊपर भारी पड़े। So that's why we are not interesting in मतलब alliance with Aam Aadmi Party in Punjab.
तो फिर दिल्ली में क्यों किया? फिर दिल्ली में भी वादे किए थे, फिर आपका कहना मतलब कि दिल्ली में उन्होंने अपने वादे पूरे किए इसलिए गठबंधन किया?
नहीं, दिल्ली की बात वो दिल्ली वाले जाने, हम तो we are concern with Punjab only, क्योंकि पंजाब में इन्होंने 1000 रुपया।
ये जो चुनाव है ये लोकसभा का है ना, तो देश की बात तो आएगी ना इसमें।
नहीं, देश की बात ठीक है। आप देखिए, चाहे वो आपकी बीजेपी है, चाहे कोई और पार्टी है, उनके भी अलग अलग अलायंस होते हैं, स्टेट वाइज होते हैं। तो पंजाब में जो हालात थे वो ये थे कि उन्होंने 1000 रुपया महिलाओं को देने की बात करी, इन्होंने 2500 रुपया विडो बुढ़ापा पेंशन की बात की, रेता के रेट कम करने की बात की, करप्शन फ्री स्टेट बनाने की बात की, लॉ एंड ऑर्डर की बात की, एमएसपी की बात की। ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। सो इनसे हर वर्ग ही नाराज है। एक होता है कि इन्होंने एक वर्ग को खुश कर दिया लेकिन दूसरा जो है नाराज है, लेकिन इनसे हर वर्ग, अगर इंडस्ट्री की बात करें तो इंडस्ट्री कोई नई इंडस्ट्री नहीं है पंजाब में, कुछ भी नहीं हो। उल्टा वो इंडस्ट्री वालों को जो यहाँ पे गैंगस्टर हैं वो फिरौतियाँ मांगते रहे, वो डर कर अपना काम बंद कर रहे हैं। जो आम आदमी है, जो 1000 रुपये के लिए महिलाओं ने इनको बहुत ज़बरदस्त वोटिंग की थी, वो खुद को ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं और पंजाब के लिए इनका कोई विज़न नहीं है। जो पंजाब पे कर्जा था वो 66,000 करोड़ इन्होंने 2 सालों में पार कर दिया। मतलब एक ये वो गाड़ी है जो बिना ड्राइवर के और बेलगाम चल रही है और लोग इसका जवाब जो पार्लियामेंट चुनाव में देंगे, इसलिए हमने इन लोगों के साथ पंजाब में अलायंस नहीं किया।
सर, आपके मित्र थे बिट्टू जी, आपके साथ में रहते थे, एक एक भाजपा में चले गए। कोई बात हुई थी आपसे जाने से पहले कि मैं जा रहा हूँ या नहीं, या किसी प्रकार का उनको भी डर लगा होगा कि कह रहे हैं कांग्रेस ही कि पहले ये लोग डराते हैं फिर अपनी पार्टी में लेते हैं, ऐसा ही आम आदमी पार्टी भी ब्लेम लगाती है भाजपा के ऊपर।
नहीं, अगर आप बिट्टू जी की बात करें तो जिस दिन वो पार्टी छोड़कर गए हैं उस दिन सुबह भी मुझसे बात हुई उनकी 11 बजे तकरीबन, और मैंने उनको इस बात की मुबारकबाद दी कि बीजेपी और अकाली दल का अलायंस पंजाब में नहीं हो रहा, तो this is good for us, मतलब कांग्रेस के लिए अच्छी चीज़ है और हम बड़ा कंफर्टेबली ये इलेक्शन जीत जाएंगे अब। तो उन्होंने मुझे thanks बोला और उसके बाद हमारी कोई बात नहीं। उसके बाद अभी तक जो भी हुआ है, मतलब टिल now हमारी कोई उनसे बात भी नहीं हुई।
पार्टी लाइन छोड़ के, वैसे तो आपके मित्र ही है ना।
नहीं, मित्र देखो, मित्र से भी ज़्यादा बड़ा रिश्ता रहा हमारा, भाइयों वाला रिश्ता रहा, हम उस चीज़ को डिनाई नहीं करता, क्योंकि अगर आज मैं उस चीज़ को मना करूँगा तो जो 10 साल गुजारे हैं फिर मतलब it's a wrong message to public. ठीक है, एक रिश्ता रहा है, रिश्ता है, लेकिन अब जो है वो पार्टी लाइन अलग अलग है। हम कांग्रेस की बात करेंगे, वो अपनी पार्टी की बात करेंगे, उनका अपना विजन है, उनकी पार्टी के लोगों की अपनी सोच है, लेकिन हम कांग्रेस के जो पार्लियामेंट के कैंडिडेट आएंगे हम उसके लिए लड़ेंगे और अपनी पार्टी के लिए लड़ेंगे। और हमें उम्मीद है, क्योंकि हालात जो है स्पेशल इन पंजाब, मैं बाकी इंडिया की बात नहीं कर रहा, पंजाब में जो हालात है वो कांग्रेस के हक में है और लुधियाना पार्लियामेंट सीट भी कांग्रेस ही जीतेगी।
चर्चा तो ये भी है कि संजय तलवार का नाम आ रहा है एमपी की सीट के लिए, एक ईमानदार छवि है संजय तलवार की और लोगों में चर्चा है कि संजय तलवार को लाया जाए।
देखिए, पार्टी ने ऑन सीरियस थॉट बात की कि हम चाहते हैं कि लुधियाना के जो पार्लियामेंट हल्के हैं, 9 कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, हम उन्हीं में से कोई कैंडिडेट देना चाहते हैं। तो पार्टी ने ये बात की, तो मैंने कहा ठीक है, अगर आपको लगे कि 9 हलकों में जो भी डिज़र्व करता है, अगर मैं भी डिज़र्व करता हूँ, आपको लगता है कि I am capable for this post, तो अगर पार्टी जिम्मेवारी देगी, I am ready for that. Rest ये डिसीजन पार्टी का, हाईकमान का है, और जिसको भी वो टिकट देंगे वो कोई भी हो, तो हम उसकी सपोर्ट भी करेंगे और पूरा जी जान से ये कोशिश करेंगे कि ये सीट हम जीते।
एक सवाल और आता है इंडिया गठबंधन के ऊपर। ये एक बड़े पत्रकार हैं अभय दुबे, आप जानते होंगे, उनसे मेरी कल रात को बात हो रही थी, बोले कि जो कांग्रेस ने दिल्ली में किया है, जो 4 सीटें दी हैं वहां पर आप लोगों ने आम आदमी पार्टी को, वहां पर कांग्रेस या इंडिया गठबंधन की कोई बात ही नहीं हो रही, ना राहुल गांधी की फोटो है, ना इंडिया गठबंधन का कहीं नाम हो रहा है। तो कांग्रेस ने अपने आप को खत्म करने की कोशिश करी है दिल्ली में, ऐसा कहा जा रहा है।
I think सबके अपनी अपनी ओपिनियन होती है, अपने अपने समीकरण होते हैं। कई बार ना आपके सामने दो तरह के लोग होते हैं। एक होता है कि ये बंदा आपको आज नुकसान स्टेट में कर रहा है, ये बंदा आपका नुकसान पूरे देश में कर रहा है, नोट आप मतलब पार्टी का, लोगों का भी। आप देखिए जो एक डेमोक्रेटिक ढांचा है हमारे हिंदुस्तान का, वो कहाँ खड़ा है? मतलब हर जिसके पास वो माइट is right है, जिसके पास लाठी है उसकी भैंस है, वो वैसे ही चीजें चला रहा है। आज वो हेल्दी डेमोक्रेसी सिस्टम खत्म हो गया। जैसे अगर कोई अपनी आवाज़ बुलंद करना चाहता है तो उसकी आवाज़ दबा दी जाती है। सो दिल्ली में क्या हो रहा है, दिल्ली वाली कांग्रेस बेटर जानती है, हाईकमान बेटर जानती है। हमें पता है अगर हम पंजाब में अलायंस करेंगे तो पंजाब में कांग्रेस का बहुत बड़ा नुकसान होगा। ठीक है, कई बार लोग बोलते हैं कि हम पार्लियामेंट जीत जाएंगे, it's okay, जीत जाओगे पार्लियामेंट, लेकिन स्लो स्लो जो कांग्रेस का कैडर है वो लाइक खत्म हो जाएगा। सो इसलिए हमने वो चीज़ करने नहीं दी है पंजाब
जिन्होंने बीजेपी में ज्वाइन कराया बिट्टू जी को, विनोद तावड़े उनका नाम है, शिक्षा मंत्री रहे हैं महाराष्ट्र में, उनसे मेरी बात हो रही थी 2 दिन पहले, उन्होंने बोला कि माझ्याकडे, मराठी में, माझ्याकडे 30 आम आदमी पार्टी आणि 20 कांग्रेसच्या नेताची लिस्ट आहे पंजाबमध्ये, कि 50 लोग और जाने वाले हैं यहाँ से, 20 आपके और 30 आम आदमी पार्टी के जो सिटिंग एमएलए, आमदार बोलते हैं मराठी में उसको। तो क्या लगता है कि फिर आपके भी जाएंगे 20, उनके भी जाएंगे, तो सरकार काम कर पाएगी यहाँ पर? चलो वो तो सवाल आम आदमी पार्टी पूछेंगे, लेकिन आपके भी 20 जाने वाले ऐसा बोल रहे हैं।
में। देखो, जो चीज़ बड़े ये प्राउड से बोल रहे हैं क्योंकि सीनियर मोस्ट होंगे बीजेपी के, महाराष्ट्र से आप बोल रहे हो कि हाँ सेंटर में संगठन में काम कर रहे हैं।
विनोद तावड़े हैं अभी सेंटर में है, संगठन में
यही परंपरा बहुत बुरी शुरू हो गई हिंदुस्तान में, जो हम बड़े प्राउड से कहते हैं कि उस पार्टी के इतने लोग आ रहे हैं, उस पार्टी के इतने लोग आ रहे हैं। It means कि इतनी बड़ी पार्टी जो 400 से पार का नारा दे रही है, जिसने राम मंदिर की इतनी बात की, जिसने 370 की इतनी बात की, जिसने देश में ये दिखाने की कोशिश की कि अगर कोई नेशनलिस्ट है तो वो हम हैं, तो उनके पास लीडर क्यों नहीं है? क्यों वो इधर उधर से ढूंढ रहे हैं? आप एक छोटी सी पार्टी है, कल को उसका जन्म हुआ है 10 साल पहले, तो वो उनके लीडरों के पीछे क्यों पड़े हैं? क्या है उनका वजूद?
अगर कांग्रेस वो कहते हैं कि भारत को कांग्रेस मुक्त करना है, तो हमारे बंदे बीजेपी में लेकर जा रहे हो, हमारी आइडियोलॉजी के लोग हैं वो, तो क्या उससे क्या आप फायदा ले रहे हो? मेरे कहने का मतलब है वो अपने लोग लाए, अपनी डेमोक्रेटिक तरीके से फाइट करें, जीते, कांग्रेस से बात को याद कराएं, झाड़ू को खत्म करें, जो मर्जी करें, पीपल will decide. लेकिन this is not the right way कि आप इधर से ले लो उधर से ले लो। आप देखो पंजाब में उन्होंने अभी तक एक कैंडिडेट अनाउंस नहीं किया।
बिल्कुल।
आप बिट्टू जी गए हैं, I think उनकी 1-2 दिन में टिकट वो अनाउंस करेंगे, क्योंकि कमिटमेंट हुई होगी तभी वो गए हैं। तो उसके बाद उनका निशाना था हमारे 2-3 और मेंबर पार्लियामेंट, जिन्होंने स्टेटमेंट दे दी अखबार में कि वो ऐसा कुछ नहीं है। तो वो वेट कर रहे हैं हमारे लोगों की डिसीजन की। तो आप एक वोटर होने के नाते आप एक बात समझना कि एक पार्टी कह रही है कि उसके सिद्धांत बहुत बड़े बहुत बढ़िया हैं, वो पार्टी नेशनल पार्टी है, नेशनलिस्ट पार्टी है, देशभक्त पार्टी है, बाकी लोग करप्ट हैं, पार्टियां गलत हैं, बुरे लोग हैं। तो वो फिर पार्टी क्या होती है? पार्टी तो हम लोगों से ही है। अब संजय तलवार कांग्रेस में है तो ये पार्टी है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो अगर मैं इधर हूं तो मैं बहुत बुरा हूं, मैं उधर चला गया तो मैं बहुत अच्छा हो गया। सो लोगों को ये बात समझनी चाहिए, अगर वो पार्टी अच्छी है, पार्टी अच्छे काम कर रही है, तो उसको हमारे लीडरों की जरूरत नहीं होनी चाहिए। वो किसी को भी खड़ा कर दे, लोग उसको वोट करेंगे। सो अगर वो ये बयान दे रहे हैं कि 30 उसके 20 उसके आ रहे हैं, कांग्रेस का तो I think कोई पंजाब में नहीं जाने वाला, क्योंकि बीजेपी का पंजाब में अकेले लड़ने से कोई फायदा होने वाला नहीं है। रह गई आम आदमी पार्टी की बात, तो वो फैसला उस पार्टी के लोगों का है कि वो क्या करने जा रहे हैं। हाँ, ये जो जलंधर में हुआ है,
उससे लगता है कि जाएंगे जो बोल रहे हैं।
ये देखिए, ये परंपरा मैंने आगे भी बोला मीडिया में, ये परंपरा इतनी अच्छी है ही नहीं। अब देखिए रिंकू जी पहले हमारे साथ थे, मतलब मेरे दोस्त ही रहे हैं, मित्र ही हैं, अभी भी हैं। तो जलंधर में जब उन्होंने पार्टी छोड़ी, कांग्रेस छोड़ी, झाड़ू को पकड़ा, तो हमने बोला यार ये क्या कर गए, लेकिन झाड़ू वालों ने बोला कि अच्छा आदमी था, गलत पार्टी में था, हमने ले लिया।
वो तो पहले इलेक्शन में तो शीतल अंगुराल उनको अच्छी अच्छी बहुत गालियां दे रहे थे, इतना बुरा भला बोल रहे थे कि नशे का काम करते हैं, ये करते हैं, बाद में आम आदमी पार्टी ली। चलो वो तो सवाल आम आदमी पार्टी का आपसे है नहीं, मतलब ऐसा बोला जा रहा था, ये बोल रहे थे कि हम स्क्रीनिंग करते हैं, तो किस बात की स्क्रीनिंग? तो सवाल तो
मैं वही बोल रहा हूँ ना जी, अगर कोई बंदा दूसरी पार्टी में होता है तो वो बुरा है, अगर उसकी पार्टी में आज भगवंत मान जी भी बोलते हैं रिंकू को लेकर कि ऐसा वैसा, जब कांग्रेस से उसको लिया था तब क्या थर्मामीटर लगाकर चेक किया था, तो अब आप रो क्यों रहे हो? जो उसने हमारे साथ किया वो आपके साथ कर दिया। सो ये परंपरा बेसिकली ये परंपरा गुड नहीं है। लोगों को मैं अपील करता हूँ आपके चैनल के माध्यम से कि एक आदमी एक निशान पे वोट मांगता है आपसे, अगर संजय तलवार वोट मांगने आया तो उसके पीछे पंजे का निशान है, और कल को 2 महीने बाद, महीने बाद ये आ जाता है, मुझे जी झाड़ू के निशान पे वोट डाल दो, आप डाल देते हो। फिर आता है फूल के निशान, आप डाल देते हो। इसका मायना क्या है कि आप ये दल बदल को एक्सेप्ट कर रहे हो। अगर आप एक्सेप्ट कर रहे हो तो लीडर दल बदलेंगे ही बदलेंगे। सो ये परंपरा अगर बंद करनी है तो आप लोगों ने करनी है। अगर आपको लगता है कि आपकी वोट लेकर वो बंदा आपको चीट करके दूसरी पार्टी में जा रहा है तो आपको उसको वोट नहीं करना चाहिए। अगर आप वोट करोगे तो ये परंपरा जो है फिर लीडरों ने नहीं शुरू की, फिर आप एक्सेप्ट कर रहे हो, फिर आप लोगों ने शुरू की है। Thank
एक अंतिम सवाल है सर, आपका नाम तो आ रहा है, क्या आप खुद अपनी दावेदारी पेश करने की कोशिश कर रहे हो?
you. देखिए, मुझे पूछा गया था कि are you interesting, तो मैंने कहा ठीक है, मैं तैयार हूँ, बशर्ते पार्टी मुझे इस लायक समझे।
तो ये थे हमारे साथ संजय तलवार, उन्होंने अपनी बात पूरी बेबाकी तरीके से रखी और बहुत अच्छे से सवालों को जवाब दिए। मेरा नाम है पंकज बेदी, कैमरामैन गुरजी के साथ khabari lal TV देख रहे थे आप। नमस्कार।